Hi everyone, as you know I am Krishangee Sharma. इस सेशन में मैं बात करने वाली हूँ कि NTSE के लिए आपको सोशल स्टडीज के लिए कौन सी बुक्स फॉलो करनी है। बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, मार्केट में बहुत सारे पब्लिकेशंस की बहुत सारी बुक्स अवेलेबल हैं, तो कौन सी बुक फॉलो करें? क्या हम किसी पर्टिकुलर बुक को पढ़ लेते हैं तो हमारा NTSE निकल जाएगा, या फिर हम केवल एनसीईआरटी को फॉलो कर लेते हैं तो हमारा NTSE निकल जाएगा? इन सभी सवालों के जवाब आपको इस सेशन में मिलने वाले हैं। देखिए बच्चों, सबसे पहली चीज, बहुत सारे बच्चे ऐसा सोचते हैं कि हम केवल एनसीईआरटी पढ़ के जा रहे हैं और हम बहुत सारा कुछ करके आ जाएंगे NTSE में, तो हो सकता है ये भूल साबित हो जाए, क्योंकि कुछ ही स्टेट ऐसे हैं जहां पर अगर आप एनसीईआरटी को अगर आपने पढ़ी है अच्छे से और उसके बाद आप अपना पेपर देने जा रहे हो तो आपका एग्जाम निकल सकता है। जैसे कि दिल्ली का है, दिल्ली हुआ, हरियाणा है, झारखंड है, यहाँ पर जो आपका पैटर्न है स्टेज वन में, मैं स्टेज वन की बात कर रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो आपका पैटर्न है स्टेज वन में वो एनसीईआरटी पैटर्न है और आपको एनसीईआरटी बुक ही फॉलो करनी होती है, ठीक है। बाकी आपको थोड़ा बहुत जो एक्स्ट्रा जीके का ओरिएंटेड सिलेबस आता है वो मैं कवर कराती हूँ, तो आप मेरे सेशंस फॉलो कर सकते हो। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां पर आपको एससीईआरटी पढ़ना मस्ट है, जैसे कि महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ऐसे बहुत सारे स्टेट हैं जहां पर अगर आपने एससीईआरटी नहीं पढ़ी तो NTSE के मार्क्स तो गए सोशल के, ठीक है। और सोशल बिना NTSE में कुछ है ही नहीं। तो इन स्टेट के लिए आपको अपनी एससीईआरटी स्टेट बोर्ड की बुक पढ़नी है और स्टेट बोर्ड की बुक पढ़ने के साथ साथ आपको थोड़ा सा अगर आप एनसीईआरटी भी करते हो तो आपके लिए जो मार्क्स हैं वो बूस्टअप ही होंगे, कम नहीं होंगे। तीसरी बात यूपी और बिहार जैसे स्टेट के लिए है, वहां पर जो स्टेट बोर्ड का सिलेबस है वो पूरा एनसीईआरटी से मैच करता है। तो यहाँ बच्चे ऐसा सोचते हैं कि हम केवल एनसीईआरटी पढ़ के जाएंगे और हमारा पेपर हो जाएगा, और बहुत सारे बच्चे ऐसा करके जाते हैं और बाद में बोलते हैं काश हम पढ़ लेते तो ठीक होता। ये स्टेट ऐसे हैं जहां पर एनसीईआरटी से आता है लेकिन पूरे चालीस नंबर का नहीं आता है। एनसी आपको बुक के नाम पर एनसीईआरटी पढ़नी है, लेकिन आपको बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो अलग से कवर करनी है। वो हम कहाँ से कवर करेंगे उसके लिए आप परेशान मत होइए, आप मेरे सेशंस को फॉलो कर सकते हो। मैं अपने सेशंस में वो सभी पोर्शन कवर करा रही हूँ, वो पूरा सिलेबस मैंने इन पोर्शंस में कवर करवाया है, ठीक है। अब एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन राजस्थान और मध्य प्रदेश के बच्चों के माइंड में है, क्योंकि वहां अभी रिसेंटली ही सिलेबस चेंज हुआ है। पहले वहां स्टेज वन के लिए एससीईआरटी का पैटर्न चलता था, लेकिन अब वहां एससीईआरटी एनसीईआरटी ही हो गई है, या फिर यूं कहूं स्टेट बोर्ड का सिलेबस एनसीईआरटी से ही मैच करता हुआ हो गया है। तो उन स्टेट के लिए क्या करें, केवल एनसीईआरटी से काम चल जाएगा? मैं आपको बोल सकती हूँ कि आप एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी ही है, लेकिन मेरा सजेशन ये है कि जो आ, मतलब अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा पोर्शन कर लेते हो, जैसे मध्य प्रदेश जीके से रिलेटेड पोर्शन आपने कवर कर लिया, थोड़ा सा ancient medieval, physical geography, general civics, general economics से रिलेटेड पोर्शन कर लिया, तो आपके आपके जो मार्क्स की प्रोबेबिलिटी है वो 35 टू 40 हो जाएगी। और अगर केवल एनसीईआरटी पढ़ के जाओगे तो हो सकता है ये 20 पर ही अटक जाए। तो ये भूल आपको नहीं करनी है। क्या मैम इसके अलावा भी बुक फॉलो करनी है? बुक फॉलो करने की कोई मनाही नहीं है, आप कर सकते हो, लेकिन हाँ मैं इतना जानती हूँ कि आप नाइन्थ या टेंथ में हो, आपको बहुत सारे आ, आ, मतलब सिलेबस कवर करना है, आपको सभी सब्जेक्ट्स भी पढ़ने हैं, खूल खेलने कूदने का भी टाइम निकालना है, आ, शादियों में भी जाना है, सब कुछ करना है ना। ऐसा तो है नहीं कि हम केवल सारी चीजों को भूल जाएंगे, तो वो सारी चीजें भी आपको मैनेज करनी है। तो मैं आपसे ये नहीं कहूंगी कि आप बहुत सारी बुक्स को कर लो, और क्योंकि मार्केट में कोई भी ऐसी बुक अवेलेबल नहीं है कि आप उसको ले आओ और उसका रट्टा लगाओ और आपका पेपर निकल जाए, ऐसी कोई भी बुक नहीं है। अगर आप NTSE की प्रिपरेशन कर रहे हो और अगर वो आप टीचर्स की गाइडेंस में करते हो तो आपके लिए मोस्ट बेनिफिशियल है, आपका टाइम वेस्ट नहीं होता, क्योंकि टाइम की अपनी वैल्यू है। तो अब आप इस पूरे उसका सेशन का कंक्लूजन ये निकाल सकते हो कि हमें बुक्स कौन सी फॉलो करनी है, एनसीईआरटी और एससीईआरटी। उसके अलावा हमें पेपर को एनालाइज करना है पीवाईक्यूज के बेसिस पर कि हमारे पेपर में आ क्या रहा है, आपको समझना है कि हमारा स्टेट पूछ क्या रहा है, उस बेसिस पर अपनी प्रिपरेशन करनी है। अगर आप मेरी गाइडेंस में प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप मुझे बता सकते हो, मैं आपकी पूरी प्रिपरेशन कराती हूँ NTSE के लिए। सोशल का अगर मैं फीडबैक बताऊं अपना, तो पिछले सालों में बच्चों के, जो भी बच्चे मेरे साथ रेगुलर रहते हैं क्लासेज में, उनके 35 प्लस मार्क्स आए हैं आउट ऑफ 40 में। चाहे हम मैं स्टेज वन की बात करूं चाहे स्टेज टू की बात करूं, तो आप मेरे कोर्सेज फॉलो कर सकते हो या फिर आप जो भी कोर्सेज फॉलो करना चाहो वो कर सकते हो। लेकिन ये सावधानी जरूर रखो कि हमें पढ़ना क्या है, हमें कौन सा कंटेंट कवर करना है, वो अवेयरनेस होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि NTSE देने के लिए आपको एक ही चांस मिलता है लाइफ में, लाइफ टाइम एक ही चांस मिल रहा है जब आप टेंथ में हो, और वो चांस अगर निकल जाता है तो पछताने के अलावा कुछ भी नहीं रह जाता। तो आप अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से करिएगा। So all the best to all of you. और अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, I will reply you. और बाकी तो आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। तो फिलहाल मैं इस सेशन को एंड करती हूँ और मिलती हूँ किसी नेक्स्ट सेशन में किसी और अच्छी जानकारी के साथ। सो तब तक के लिए bye and take care, bye.